हेलो भाई, मैं अंकित honda वालो के साथ पोपटी हो गया। ये लोग चक्कर में थे सी डी वन टेन नहीं बिक रही तो उस पर साइन का नाम चिपका दे तो बिकने लगेगी, लेकिन पोपट ही हो गया भाई। मैं क्या कहना चाहता हूँ आपको वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा, इसीलिए भाई वीडियो को प्लीज एंड तक देखना, मजा भरपूर आने वाला है। इनकी एक गाड़ी है सी डी वन टेन के नाम से, वो एक सौ दस सीसी इंजन के साथ आती है भाई। उसका लास्ट टाइम सेल्स रिकॉर्ड फरवरी में आया था, चार सौ इकहत्तर यूनिट बिकी थी भाई। फरवरी की बात बता रहा हूँ, आज से लगभग छह महीने पहले। फिर उसके बाद उस गाड़ी का सेल्स रिकॉर्ड आया ही नहीं भाई, सेपरेट वाला। मेरे को लगता है भाई सी डी वन टेन का हालत बहुत ही ज्यादा खराब हो गया, मतलब लोग बाग बिल्कुल भी नहीं खरीद रहे थे, बोहनी तक नहीं हो रहा था। तभी इन्होंने थोड़ा डिसीजन लिया, सेमी लुक के साथ साइन हंड्रेड को लॉन्च कर दिया हंड्रेड सीसी में। इन्होंने सोचा साइन का नाम चिपका देंगे तो एकदम हंड्रेड परसेंट बिकेगी ही भाई, क्योंकि साइन तो ब्रांड है। देखो स्टार्टिंग में साइन हंड्रेड अच्छा बिकी, मई के महीने में बीस हजार चार सौ उनहत्तर यूनिट बिकी, लेकिन जून जुलाई में कितना बिका भगवान जाने, लिस्ट आया ही नहीं सेपरेट वाला। लेकिन मेरे हिसाब से भाई जितना स्टार्टिंग में साइन हंड्रेड का क्रेज था ना, अब वो क्रेज खत्म हो चुका है। अब लोग बाग इस गाड़ी को पूछ भी नहीं रहे हैं मेरे हिसाब से भाई, मेरे को ऐसा लगता है। तभी honda वाले मजबूर होके फिर से सी डी वन टेन को लॉन्च कर दिया भाई। ये चक्कर में थे ना कि साइन हंड्रेड दबा के बिकेगी तो C D one ten dream को बंद कर देंगे, लेकिन इनका चक्कर चला नहीं भाई, इनके साथ पोपट हो गया। खैर जैसा कि मैंने आपको बताया सी डी वन टेन को फिर से अपडेट करके लॉन्च कर दिया गया भाई। इसमें ओ बी डी टू वाला सेंसर वगैरह लगा दिया गया है। इसके अलावा दो तीन और अपडेट हुआ है भाई इस बाइक में, मैं आपको बताता हूँ। इसको तिहत्तर हजार चार सौ के एक शोरूम प्राइस में लॉन्च किया गया है। पहले इसका प्राइस इकहत्तर हजार इक्कीस रुपए था, मतलब प्राइस में दो हजार तीन सौ उनासी रुपए का बढ़ोतरी हो चुका है पहले से। इसमें एक ही वेरिएंट आता था पहले भी, अभी भी एक ही वेरिएंट लॉन्च किया गया है। बाकी और अपडेट्स की बात करें तो सबसे पहले लुक देख लो, फ्रंट से देख लो, साइड से देख लो, एक और साइड से देख लो, रियर से भी देख लो। कुछ लुक्स में चेंज नहीं किया गया है, बस एक नया कलर ऑप्शन लॉन्च कर दिया गया है इसमें। पहले चार कलर ऑप्शन आया करता था और अब पांच कलर ऑप्शन आने लगा है। इस नए कलर ऑप्शन को आप देख सकते हो। बाकी इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो वही सेम ही इंजन है भाई, एक सौ नौ पॉइंट इक्यावन सीसी का four stroke single cylinder B S six phase two के साथ फ्यूल इंजेक्टेड इंजन, जो कि एयर कूल्ड है भाई। ये इंजन अपने को 8.67 bhp का पावर और 9.30 Nm का टॉर्क निकाल के देता है। ये bike four speed manual gear box के साथ आती है, साथ ही इसमें किक स्टार्ट और सेल्फ स्टार्ट दोनों मिल जाता है। बाकी ये गाड़ी रियल लाइफ में आराम से 60 से बासठ तक माइलेज दे देती है, ऐसा लोग बाग कहते हैं। इंजन में कोई चेंजेस नहीं हुआ भाई, बस इन्होंने सेंसर ऐड करा है, पावर वगैरह टॉर्क वगैरह सब सेम ही है। अभी कुछ डायमेंशन की बात करते हो तो इस गाड़ी में अपने को 9.1 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है, जो कि थोड़ा सा कम है भाई। कर्वेट इसका 112 केजी है, पहले भी इतना ही था, अभी भी इतना ही है। सीट हाइट इसमें मिलता है सात सौ नब्बे एम एम का, जो कि इनफ है भाई, लोग बाग आराम से यूज कर सकते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस इसमें अपने को मिलता है एक सौ बासठ एम एम का। बाकी और कुछ जानकारी बताऊं तो इसके फ्रंट में अपने को टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है, रियर में हाइड्रोलिक टाइप मिलता है जो कि नॉर्मल है भाई, उतना कुछ खास आपको कंफर्टेबल नहीं देगा। ब्रेकिंग बात करते हो तो एक सीबीएस का ब्रेकिंग सिस्टम इसमें आता है, कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम। फ्रंट में 130 थर्टी mm का ड्रम मिल जाता है, रियर में भी 130 थर्टी mm का ड्रम ही मिलता है। इसमें डिस्क वगैरह का ऑप्शन अपने को नहीं मिलता। टायर इसमें ट्यूबलेस आते हैं भाई, फ्रंट में 80 बाई हंड्रेड एटीन और रियर में 80 बाई हंड्रेड एटीन सेमी टायर ये लोग देते हैं आगे और पीछे भी। इसके अलावा कुछ एडवांस फीचर्स की बात करें जो इस सेगमेंट में नहीं आता है, खास इसी गाड़ी में आता है, तो जैसे साइलेंट स्टार्टर इसमें मिल जाता है। इसके अलावा इंजन किल स्विच मिल जाता है जो भाई कोई भी कंपनी इस सेगमेंट में ऑफर नहीं करता। और इस गाड़ी में अपने को अभी तक वारंटी मिलता था तीन साल और बयालीस हज़ार किलोमीटर तक, लेकिन अब आप एक्सटेंड करा के दस साल तक करा सकते हो। उसके लिए थोड़ा सा आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ सकता है। अब वो कितना देना पड़ेगा वो तो आपको शोरूम वाले ही बताएंगे जब आप खरीदने जाओगे तो। तो यही है भाई C D one ten dream का नया कहानी। फिर से honda वालों को लॉन्च करना ही पड़ा। साइन हंड्रेड का उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं है मेरे हिसाब से, उस गाड़ी को लोग बाग नहीं खरीद रहे हैं उतना। साइन जैसा अगर लुक उसका दे देते ना भाई तो मजा आ जाता है, एकदम दिल खुश हो जाता। अभी C D one ten dream अगर आप लेने की सोच रहे हो तो लगभग आपको छियासी हज़ार दो सौ तीन रुपये देना पड़ेगा अपने जेब से निकाल के honda वालों को। ये जो मैं आपको ऑन रोड प्राइस बता रहा हूँ ये अपने अंबिकापुर का बता रहा हूँ, बाकी थोड़ा सा डिफरेंट आपको देखने को मिल सकता है अदर सिटी में। तो यही थी भाई एक honda की तरफ से छोटा सा अपडेट। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much भाई वो दिल से। बाकी ये सीन देख के आपको क्या कहना है honda वालों के बारे में मुझे कमेंट में जरूर बताना भाई। चलो बाय बाय, जय हिंद।